Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV. TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe.
Corona virus से मुतासर होने वाली मईशत की बहाली तवील और मुश्किल होगी। बैंक ऑफ कनाडा के गवर्नर का कहना है कि कोरोना वायरस की वबा से तवील मुद्दती माशी नुकसान होगा। Canadian सूबे क्यूबेक में जंगलात में लगी आग ने तबाही मचाई हुई है, जबकि हुकाम बारिश की उम्मीद किए हुए हैं। एजाज चौधरी के अहल खाना ने पुलिस अफसर की बरतरफी का मुतालबा किया है, जिसने ज़हनी मरीज शख्स को गोली मारी थी। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव का सिलसिला जारी। कोरोना वायरस से मुतासर होने वाले अफराद की तादाद एक लाख सोलह सौ सैंतीस हो गई। अमरीकी सदर ट्रंप का एक और दावा, कहते हैं कि इनकी हुकूमत का तख्ता उलटने की कोशिश नाकाम बना दी गई है। पाक फ़िज़ाइया के भारतीय तैयारे को मार गिराने पर वाइट हाउस में हलचल मच गई थी। जॉन बोल्टन की किताब में मज़ीद इंकशाफात हो गए। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद इक्यानवे लाख नवासी हज़ार पाँच सौ तक जा पहुँची है, जबकि इससे हलाकतें चार लाख पचहत्तर हज़ार तीन सौ उनतालीस हो गईं। हेडलाइंस आपने जानी, अब खबरें तफसील के साथ। कनाडा के आला मरकज़ी बैंकर का कहना है कि कोरोना वायरस की वबा से तवील मुद्दती माशी नुकसान होगा और मुल्क को इस नुकसान से निकालने के लिए एक तवील और मुश्किल कोर्स की ज़रूरत है। तफसीलात इस रिपोर्ट में।
बैंक ऑफ कनाडा के गवर्नर का कहना है कि कोरोना वायरस से मुतासर होने वाली मईशत की बहाली तवील और मुश्किल होगी। बेंचमार्क की शरह सूद सिफर अशारिया दो पाँच कम नहीं होगी, लेकिन दीगर कोशिशें जारी हैं। कनाडा के आला मरकजी बैंकर का कहना है कि कोरोना वायरस की वबा से तवील मुद्दती मुआशी नुकसान होगा और मुल्क को इस नुकसान से निकालने के लिए एक तवील और मुश्किल कोर्स की ज़रूरत है। गवर्नर की हैसियत से अपनी पहली तकरीर में टिफ मैकलम का कहना है कि मरकजी बैंक को इस साल की तीसरी सहमाही में तरक्की की तवक्को है, क्योंकि लोगों को काम पर वापस बुलाया गया है और घर वाले अपनी मामूल की कुछ सरगर्मियां पाबंदियों में आसानी के साथ दोबारा शुरू कर सकते हैं। लेकिन उन्होंने मुतनब्बे किया है कि कनाडा को आने वाले महीनों में मुख्तसर और तेज़ मुआशी बाउंस बैक की तवक्को नहीं करनी चाहिए। उन्होंने कहा कि जिस्मानी दूरी के जारी कवानीन का मतलब ये हो सकता है कि काम की जगह इतनी नतीजा खेज़ नहीं हो सकती हैं जितनी पहले होती थीं। उन्होंने मज़ीद कहा कि बहुत से खदमात की फराहमी मुश्किल ही रहेगी।
क्यूबेक में मुख्तलिफ मकामात पर जंगलात में आग लगी हुई है, लेकिन लेक सेंट जॉन की आग सबसे बड़ी करार दी जा रही है, जिसमें जजीरे मॉन्ट्रियल से डेढ़ गुना बड़ा रकबा मुतासर हुआ है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
Canadian सूबे क्यूबेक में जंगलात में लगी आग ने तबाही मचाई हुई है, जबकि हुक्काम बारिश की उम्मीद किए हुए हैं। लेकिन लेक सैन यॉन के शुमाल में लगी आग ने बहत्तर हज़ार हेक्टर रकबे को जला कर रख दिया। क्यूबेक में जंगलात में लगने वाली हौलनाक आग ने साठ के करीब कॉटेज को मुकम्मल तौर पर जला दिया है। पब्लिक सेफ्टी के वजीर ने अतराफ के इलाकों को खाली करने की हिदायत कर दी, जबकि वहाँ किसी को भी दाखिले की इजाज़त नहीं होगी। उनका कहना था कि हीट वेव और खुश्क साली आग लगने की अहम वजूहात हैं। क्यूबेक में मुख्तलिफ मकामात पर जंगलात में आग लगी हुई है, लेकिन लेक सेंग योंग की आग सबसे बड़ी करार दी जा रही है, जिसमें जजीरे मॉन्ट्रियल से डेढ़ गुना बड़ा रकबा मुतासिर हुआ है।
एजाज चौधरी की हलाकत पर पाकिस्तानी और मुस्लिम कम्यूनिटी में शदीद गम व गुस्सा पाया जा रहा है, जबकि एहतजाज भी किया जा रहा है। तफसीलात इस रिपोर्ट में।
एजाज चौधरी के अहल खाना ने पुलिस अफसर की बरतरफी का मुतालबा किया है, जिसने जहनी मरीज शख्स को गोली मारी थी। पुलिस के हाथों कत्ल होने वाले पाकिस्तानी निजात Canadian शहरी एजाज चौधरी के अहल खाना का कहना है कि उन्होंने नॉन इमरजेंसी लाइन पर कॉल की थी, लेकिन उसका अंजाम एजाज चौधरी की मौत पर हुआ। National Council of Canadian Muslims, Urban Alliance on Race Relation और मुस्लिम काउंसिल पील ने एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस की, जिसमें एजाज चौधरी को गोली मारने वाले अफसर को फौरी तौर पर हटाने का मुतालबा किया गया। यू ए आर आर के मोहम्मद हाशिम ने कहा कि पुलिस के साथ भी ऐसा ही इंसाफ होना चाहिए जैसा कि बाकी लोगों के साथ होता है। जिस अफसर के हाथ एक शहरी के खून से रंगे हैं, उस पर कैसे भरोसा किया जा सकता है। वाज़ेह रहे कि एजाज चौधरी की हलाकत पर वहाँ की पाकिस्तानी और मुस्लिम कम्युनिटी में शदीद गम गुस्सा पाया जा रहा है, जबकि एहतजाज भी किया जा रहा है।
कनाडा भर में कोरोना वायरस के बाइस हलाक होने वाले अफराद की तादाद आठ हज़ार चार सौ छत्तीस तक जा पहुँची है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव का सिलसिला जारी है। आखिरी इत्तलात के मुताबिक कनाडा में कोरोना वायरस से मुतासिर होने वाले अफराद की तादाद एक लाख सोलह सौ सैंतीस हो गई है। मुल्क भर में कोरोना वायरस के बायस हलाक होने वाले अफराद की तादाद आठ हज़ार चार सौ छत्तीस तक जा पहुंची है। क्यूबेक सूबा कोरोना वायरस से सबसे ज़्यादा मुतासिर हुआ है।
Coming together as a whole really makes, you know, you feel like you're doing something
ताहम वहाँ अब कोरोना वायरस के केसेस में कमी आने लगी, जहाँ गुज़िश्ता चौबीस घंटों के दौरान कोई हलाकत रिपोर्ट नहीं हुई। सूबे भर में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद चौवन हज़ार आठ सौ पैंतीस हो गई है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बायस होने वाली हलाकतों की तादाद पाँच हज़ार चार सौ सत्रह तक पहुँच चुकी है। ऑन्टारियो में कोरोना वायरस से तैंतीस हज़ार छः सौ सैंतीस अफराद मुतासिर हुए हैं, जबकि हलाक होने वाले अफराद की तादाद दो हज़ार छः सौ नब्बे है। अल्बर्टा में सात हज़ार सात सौ छत्तीस अफराद कोरोना वायरस से मुतासिर हुए हैं, जबकि एक सौ तिरपन अफराद कोरोना वायरस के बायस हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में अट्ठाईस सौ बाईस अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद एक सौ उनहत्तर है।
Wanting to help, coming together as a whole really makes, you know.
अमरीकी अखबार को इंटरव्यू में ट्रंप ने कहा कि एफ बी आई को रंगे हाथों पकड़ लिया। उन्होंने कहा है कि ये मामला अटॉर्नी जनरल विलियम बार के सुपुर्द कर दिया। तफसीलात इस रिपोर्ट में।
अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि उनकी हुकूमत गिराने की साजिश हुई जो नाकाम बना दी गई। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का एक और दावा कहते हैं कि उनकी हुकूमत का तख्ता उलटने की कोशिश नाकाम बना दी गई है। अपने ही इदारे फेडरल बोर्ड ऑफ इन्वेस्टिगेशन पर इल्ज़ाम लगाया कि मुंतखब सदर को हटाने की कोशिश की गई, लेकिन अब हमें साजिश का मुकम्मल इल्म हो चुका है। अमरीकी अखबार को इंटरव्यू में ट्रंप ने कहा कि एफ बी आई को रंगे हाथों पकड़ लिया। उन्होंने कहा कि यह मामला अटॉर्नी जनरल विलियम बार के सुपुर्द कर दिया। सियासी तौर पर यही बेहतर है कि वो इस मामले से दूर रहें। एफ बी आई के सरबराह का तकर्रुर साबिक सदर ओबामा ने किया था। उन्होंने मजीद कहा कि एफ बी आई के साबिक डायरेक्टर जेम्स कोमे और डिप्टी डायरेक्टर मैकेब बुरे अफराद हैं।
जॉन बोल्टन ने अपनी किताब में मज़ीद लिखा कि पाक फ़िज़ाइया के भारतीय तैयारे को मार गिराने से वाइट हाउस में हलचल मच गई थी और रात गए एक हंगामी इजलास भी तलब किया गया था, जिसमें दोनों ममालिक के दरमियान कशीदगी में कमी कराने के लिए तबादला ख़याल किया गया था। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
अमरीका के साबिक मुशीर कौमी सलामती जॉन बोल्टन ने इंकशाफ किया है कि गुज़िश्ता बरस फरवरी में पाक फ़ज़ाइया ने भारतीय फ़ौज के दो तैयारों को मार गिराया था, जिस पर वाइट हाउस में खलबली मच गई थी और इस हवाले से हंगामी इजलास भी तलब किया गया था। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप के साबिक मुशीर बराए कौमी सलामती जॉन बोल्टन ने अपनी किताब में इंकशाफ किया है कि सत्ताईस फरवरी दो हज़ार उन्नीस में जब पाकिस्तान ने भारतीय फ़ौज के तैयारे को मार गिराया और इंडियन पायलट अभिनंदन को हिरासत में लिया था, तो उस दिन वाइट हाउस में भी गैर मामूली दिन था। जॉन बोल्टन ने अपनी किताब में मजीद लिखा कि पाक फ़ज़ाइया के भारतीय तैयारे को मार गिराने से वाइट हाउस में हलचल मच गई थी और रात गए एक हंगामी इजलास भी तलब किया गया था, जिसमें दोनों ममालिक के दरमियान कशीदगी में कमी कराने के लिए तबादला ख्याल किया गया था। साबिक मुशीर कौमी सलामती ने अपनी याददाश्तों में मजीद बयान किया कि सत्ताईस फरवरी अहम दिन था। सदर ट्रंप अफगानिस्तान के हवाले से तवील इजलास से फारिग ही हुए थे कि पाक फ़ज़ाइया की जानिब से भारतीय तैयारे को मार गिराने की इतला मिली। मामला इतना अहम था कि थका देने वाले सेशन के बाद भी रात गए एक अहम इजलास रखा गया। जॉन बोल्टन के मुताबिक इस अहम इजलास में सेक्रेटरी खारजा माइक पॉम्पियो, उस वक्त के अमरीकी joint chief of staff general Joseph Francis Dunford और कायम मुकाम अमरीकी वजीर दिफा पैट्रिक शनाहन शरीक थे। कई घंटों की जद्दोजहद के बाद बहरान टल गया और दो एटमी ममालिक के दरमियान हालात मामूल पर आना शुरू हो गए थे। वाज़ेह रहे कि गुज़िश्ता बरस सितंबर में सदर ट्रंप ने जॉन बोल्टन को ओहदे से बर्खास्त कर दिया था, जिसके बाद से दोनों के दरमियान शदीद इख्तलाफात सामने आए हैं और हाल ही में शाया होने वाली जॉन बोल्टन की किताब पर पाबंदी लगाने के लिए वाइट हाउस ने काफ़ी कोशिशें की थी, लेकिन नाकामी का सामना रहा।
दुनिया भर में कोरोना वायरस की मूजी वबा ने मुसलसल अपने पंजे गाड़ रखे हैं, जिसके न सिर्फ मरीज़ों में बल्कि इससे अमवात में भी हर रोज़ इजाफा हो रहा है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
दुनिया भर में कोरोना वायरस की मूजी वबा ने मुसलसल अपने पंजे गाड़ रखे हैं, जिसके न सिर्फ मरीजों में बल्कि उससे अमवात में भी हर रोज़ इजाफा हो रहा है। मुख्तलिफ ममालिक में कोरोना वायरस की वबा का जोर टूट चुका है तो कहीं ये उरूज पर है और कहीं उसके केसेस और अमवात न होने के बराबर हैं। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद इक्यानवे लाख नवासी हज़ार पाँच सौ तक जा पहुँची है, जबकि उससे हलाकतें चार लाख छिहत्तर हज़ार तीन सौ उनतालीस हो गई। अमरीका ताहाल कोरोना वायरस से सबसे ज़्यादा मुतासरा मुल्क है, जहां न सिर्फ कोरोना मरीज बल्कि उससे हलाकतें भी अब तक दुनिया के तमाम ममालिक में सबसे ज़्यादा हैं। अमरीका में कोरोना वायरस से अब तक एक लाख बाईस हज़ार छः सौ दस अफराद मौत के मुंह में पहुंच चुके हैं, जबकि उससे बीमार होने वालों की मजमूई तादाद तेईस लाख अट्ठासी हज़ार एक सौ तिरपन हो चुकी है। भारत में भी कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद में तेज़ी से इजाफा हो रहा है और वो इस फहरिस्त में चौथे नंबर पर आ गया है। भारत में कोरोना वायरस से चौदह हज़ार पंद्रह हलाकतें हो चुकी हैं, जबकि उससे मुतासरा मरीजों की तादाद चार लाख चालीस हज़ार चार सौ पचास हो गई। तुर्की में कोरोना वायरस से जाँ बहक होने वालों की तादाद चार हज़ार नौ सौ चौहत्तर हो गई, जबकि कोरोना के कुल केसेस एक लाख अट्ठासी हज़ार आठ सौ सत्तानवे हो गए। सऊदी अरब में कोरोना वायरस से अब तक कुल अमवात एक हज़ार तीन सौ सात रिपोर्ट हुई हैं, जबकि मुमलिकत में उसके मरीजों की तादाद एक लाख इकसठ हज़ार पाँच तक जा पहुँची है।
TAG TV के पाकिस्तान स्टूडियो से फ़िलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV. Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.